नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका हमारे नए यूटूब चैनल दा रेलवे ग्यानी में आपके लिए बहुत बड़ी खबर लेके आए जबलपुर रेलमंडल से पश्यममद रेलवे ने मेंलान इलेक्ट्रिकल मल्टिपल यूनिट ट्रेन यानी मेंमू ट्रेन दोडाने की सभी तैयारी पूरी कर ली है यह जा रहा है कि यह जो मेंमू ट्रेन है इन ट्रेनों को अगस्ट से चलाया जाएगा यदि सब कुछ ठीक्ठा कर रहा तो पश्यममद रेलवे जबलपुर मंडल की अंतरगत जबलपुर इटारसी जबलपुर कटनी सतना अरीवा एवं जबलपुर सिंग्रोली के बीच वरतमान में चल रही पैसेंजर एवं इंटर सिटी ट्रेनों को बंद कर इन रूटों पर मैंलन इलेक्ट्रिकल मल्टिपल यूनिट यानि मेमू ट्रेन दोड़ा देगा इस प्रोजेक्ट पर रेलवे ने 33.5 करोड रुपे खर्च करके सारी तयारी पूर्ण कर ली है अब सिर्फ रेलवे बोर्ट से हरी ज़ंडी का इंतिजार हो रहा है गौर तलाब है कि एक कोच में अधिक्तम 85 यातरी बैट सकेंगे तथा दोनों तरफ इंजन होने से यह ट्रेन चंद सेकंड में ही 80-90 किलोमेटर प्रती गंटे की रफ्तार पकड़ लेगी जीपिया सिस्टम लगे होने से कोच के अंदर लगे डिस्प्ले बोर्ट के माध्यम से यातरियों को उस स्टे इंटर सिट्री ट्रेन चलती है और रिवा से जबलपूर के बीच एक पैसेंजर ट्रेन भी चलती है जिसको शटल कहा जाता है इन दोनों ट्रेन में किसी एक ट्रेन को रिप्लेस करके मेमू ट्रेन को चलाया जाएगा इनके इलावा जबलपूर से सिंगरॉली जो इंटर सि वर लेटर आता है हम वीडियो के माध्यम से आपको चरूब बताएंगे बस आज के वीडियो में इतना ही बहुत-बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए वीडियो अगर पसंद आतो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और कमेंट करके बता अगले वीडियो में बाबाई बताएं